नमस्कार दोस्तों आपको बताते हैं कि आपके सिहत के लिए कितना फायदेमंद है दोस्तों आप हमारी चैनल पर नए है और अब तक हमारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजे ताकि हमारे आनेवले सभी हैल्थ और ब्यूटी के अपडेट्स लगातार आ जबकि सोडियम बेहत कम होता है 100 ग्राम लोविया में केवल 4 मिलीग्राम सोडियम होता है जबकि 431 मिलीग्राम पोटेशियम होता है अगर आप ज्यादा पोटेशियम वाले आहार खाएंगे तो आपका ब्लड ट्रेसर कंट्रोल रहता है लोविया में फाइबर और प्रोट और अपच के मरीजों के लिए भी लोबिया का सेवन बहुती फादेमंध होता है। लोबिया में आरेंड की मालतर अच्छी होती है, इसलिए से खाने से खोन में हीमोगलोबिन बढ़ता है और कमचोरी तूर होती है। खोन में हीमोगलोबिन की कमी के कारण इनीमिया हो जाता है, जिसे खोन में लाल लक्त कणिकाय यानि की रेट ब्लड सेल्स की संख्या कम हो जाती है। शरीर में सभी हिस्सों तक ऑक्सिजन पहुचाने के लिए खोन में हीमोगलोबिन होना बहुत ही ज़रूरी है। सौ ग्राम लोबिया में इतना आयरन होता है कि आपके द्यानिक जरुत का लगभग 6 प्रतिशत पूरा हो जाता है विटामिन ए और एंटी आक्सिडेंट का खजाना होने के कारण लोबिया कई तना की बिमारियों को आप से दूर रखता है ये फलियां शरीर में विभिन विशक्त पदार्थों और खाने का रख ऑक्सिजन रहित तत्यों को बाहर करने में मदद कर शरीर को स्वस्थ रखने में उप्योगी है लोबिया उन लोगों के लिए भी फाइदे मंद है जिनका वजन नहीं बढ़ रहा है और उन लोगों के लिए भी जिनका वजन बढ़ गया है इसका कारण यहाँ है कि लोबिया में फाइबर होता है जो पेट जल्दी भरता है इसके लाबा लोबिया में कैलोरी की मातरा कम होती है इसलिए से खाने से उन लोगों के शरीर से त्रिक्त चर्बी घटती है जिनका वजन जाता है वहीं लोबिया में ऐसे मिनरल्स और एंटी ऑक्सिडेंट भी होते हैं जो शरीर के विकास में मदद करते हैं तो दोस्तों आप कोशिश कीजिए कि हपते में दो बार लोबिया की सबजी का सेवन करें मुझे पूरी आशा है दोस्तों कि जानकारी आपको फायदे मंद लगी होगी आप इसे लाइक कीजिए और अपने सोचल मेडिया अकाउंट पे इस वीडियो को अवस्य शेयर कीजिए और हमारे इस यूटिव चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए तो अगले प्राइब दिस दियात